Kanpur physicianassociation की ओर से शुगर के मरीजों के लिए एक नई दवा के बारे में व्याख्यान का कार्यक्रम आयोजित किया गया। एसोसिएशन के प्रेसिडेंट डॉक्टर डी के सिन्हा ने बताया कि शहर की जानी मानी डायबिटीज की विशेषज्ञ डॉक्टर नंदिनी रस्तोगी ने सेमाग्लूटाइड नाम की दवा विकसित की है, जो अन्य दवाओं के मुकाबले बेहद कारगर है। संस्था सचिव डॉक्टर को कुणाल सहाय ने बताया कि इस दवा के परिणाम बेहद उत्साहजनक है, साथ ही साइड इफेक्ट्स भी ना के बराबर रहे। तिलक नगर के एक निजी होटल में आयोजित इस कार्यक्रम में doctor Richa Giri, doctor Rahul Kapoor, doctor PC Singh आदि मौजूद रहे। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमें लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें ताकि हर खबर का अपडेट आप तक पहुंचे तुरंत। आप हमें Insta, Twitter और Facebook पर भी फॉलो कर सकते हैं। हमारी आईडी है at the rate JMD news flash.